खुद ही को कर बुलंद इतना कि खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। नमस्कार मित्रों, मैं नितिन उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है आज के इस वीडियो पर। मित्रों, आज हमारा मन था कि आपको जो है थोड़ा सा यूपी टीईटी का स्वाद चखाया जाए, लेकिन अभी जो है बीएड का काउंसलिंग शेड्यूल आ गया है और कई बच्चे लगातार हमसे कमेंट कर रहे थे इंस्टाग्राम पे, हर एक जगह पे। देखिए, अगर बीटीसी बीएड को लेकर के कन्फ्यूजन तो हमेशा आपके मन में रहेगा और रहता है। इसका निर्णय मैंने हर एक बच्चे का जवाब, अमूमन बच्चे का जवाब दिया कि भैया इसका निर्णय आप अपने विवेक से लीजिएगा। लेकिन फ़िलहाल के लिए एक वीडियो बनाना आवश्यक था। आज ये वीडियो हम बनाना चाह रहे थे कि आपको यूपी टीईटी के कुछ क्वेश्चन आपको दिखाए जाएं कि आप क्वेश्चन कैसे देख आएंगे और उस क्वेश्चन को किस तरीके से टैकल करना है, किस तरीके से पढ़ाई करना है, एक प्रतिबिंब आपको दिखाना चाहता था मैं। लेकिन आज का यह वीडियो आपके लिए जा रहा है। यह वीडियो देखिएगा, जो बीएड का काउंसलिंग शेड्यूल आया है और Uttar Pradesh BTC last date कितने तारीख को है, पंद्रह सितंबर को है, आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है। जो भी लोग हमसे जुड़े हुए हैं अमूमन अधिकांशतः ऐसे हैं जो बीटीसी के कैंडिडेट हैं और अधिकांश मित्र हमारे ऐसे हैं जो बीएड करना चाहते हैं, ठीक है, बीएड करना चाहते हैं। मैंने पहले भी बताया था, जो बीएड करने वाले हैं वो एकदम पूरा मन बना चुके हैं, उन्हें बीएड ही करना, हमारे कहने से कोई बदलेगा नहीं। लेकिन बीएड की काउंसलिंग शेड्यूल, अब कुछ लोगों के मन में कंफ्यूजन आ गया, बीएड की काउंसलिंग शेड्यूल जो है सत्रह सितंबर से है और बीटीसी की लास्ट डेट पंद्रह सितंबर को है, ठीक है। तो कुछ लोगों ने पूछा कि भैया सत्रह सितंबर को अगर हम जो है काउंसलिंग ना कराएं, काउंसलिंग ना कराएं और इधर इसकी लास्ट, मतलब कि कुछ सुनिएगा ध्यान से, जैसे मैं राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी की बात करूं तो इनका अभी क्या नहीं आया है, इनका रिजल्ट नहीं आया है, ठीक है। ऐसे कई यूनिवर्सिटी ऐसे हैं जिनका अभी रिजल्ट नहीं आया है, ठीक है। अब वो लोग कह रहे हैं कि भैया हमारा अगर रिजल्ट नहीं आएगा तो हम बीएड में भी काउंसलिंग नहीं करवा पाएंगे और हम इसका भी फॉर्म नहीं डाल पाएंगे, ठीक है। तो आपको एक चीज़ कंक्लूजन में दे दूं कि अगर 15 सितंबर इसकी लास्ट डेट है और 17 सितंबर इसकी काउंसलिंग की डेट है, तो ध्यान रखिएगा आपका जो रिजल्ट है वो 15 सितंबर से पहले पहले जारी करने की प्रबल संभावना है और अधिकांश यूनिवर्सिटी का जो रिजल्ट है 15 सितंबर से पहले जारी करने का पूर्ण संभावना है। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी की बात करूं तो इसका रिजल्ट जो है शायद एक दिन या दो दिन के अंतराल में जारी कर दिया जाए, ठीक है। बीकॉम का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, बीएससी बीए का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा एक दो दिन के अंदर में, ठीक है। अभी कुछ लोगों का कंफ्यूजन है कि हम जो है बीएड में काउंसलिंग करा लें। जो बीएड में आप काउंसलिंग कराएंगे तो आपका जो है पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये, पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये रजिस्ट्रेशन फीस लग रहा है।
तो कुछ लोगों ने कहा कि भैया अगर हम काउंसलिंग करा देते हैं और हम जो है बीटीसी में फॉर्म डाल देते हैं, बीटीसी के काउंसलिंग में हम भाग ले लेंगे, तो ये क्या मैं जो काउंसलिंग कराने के बाद हमारा अगर देखिएगा मैं आपको बता दूं, काउंसलिंग जैसे ही आप बीएड में करा देंगे और पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपया कटा देंगे, कटाने के बाद यह रुपया कब वापस आता है? तब वापस आता है जब आपका कॉलेज अलॉट नहीं होता है, जब कॉलेज अलॉट नहीं होता है। जैसे ही आपका कॉलेज अलॉट हो जाता है, चाहे आप उसमें एडमिशन लीजिए या ना लीजिए, यह आपकी फीस वापस नहीं होगी। ठीक है, आप गलती से काउंसलिंग करा लिए, फॉर्म मतलब कि पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये पे कर दिए और आपका कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, कॉलेज अलॉट होने से पहले ही आप मतलब कॉलेज अलॉट ना करवाइए आप, तब आपका वापस होगा। अगर आप कॉलेज अलॉटमेंट करवा लिए हैं तो आपका पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये किसी कीमत पर वापस नहीं होगा। ठीक है, बीएड के कैंडिडेटों को मैं बता रहा हूँ। तो रिजल्ट को लेकर के जो संभावनाएं आपके मन में तनातनी चल रही है, आसानी से ध्यान रखिएगा, अगर 17 सितंबर 15 सितंबर का कंक्लूजन निकाला जाए तो यही आंकड़ा निकाला जा सकता है कि अगर रिजल्ट नहीं आएगा तो आप बीएड में भी काउंसलिंग नहीं करा पाएंगे, रिजल्ट नहीं आएगा तो आप इसका आवेदन भी नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो कंक्लूजन यही है कि रिजल्ट उसका पहले आ जाएगा अधिकांश यूनिवर्सिटी का, जिनका रिजल्ट नहीं आएगा वो काउंसलिंग नहीं करा पाएंगे। अब जो फाइनली बात हम कर रहे हैं बीटीसी और बीएड को लेकर के, अभी कुछ मित्रों के मन में ऊहापोह की स्थिति चल रही है, लगातार हमसे लगातार कमेंट आ रहा है भैया बीटीसी करना चाहिए, बीएड करना चाहिए, बीएड हर जगह एलिजिबल है तो हम काहे बीएड बीटीसी करें। तो देखिएगा, मैंने आपको बताया था आपके दिमाग में जो भी चीज़ें चल रही हों इसका निर्णय आप स्वयं अपने विवेक से लीजिएगा, लेकिन मैं आपको एक क्लियर कट रिस्पॉन्स देना चाहूँगा कि आपको जो है आपको जो है बीटीसी करना क्यों चाहिए। बीटीसी अगर आप शिक्षक बनना ही चाहते हैं, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपका जो टारगेट है, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपका टारगेट मात्र शिक्षक बनना है, अगर आपका टारगेट मात्र शिक्षक बनना है, और वो भी या, या तो प्राइमरी का, या तो पीआरटी का, पीआरटी मतलब प्राइमरी, या तो जूनियर का, या तो जूनियर का, अगर आपका सपना है, आपका अंतिम उद्देश्य है प्राइमरी और जूनियर का टीचर बनना, ठीक है, तो आप अगर बीटीसी की तरफ कूच कर रहे हैं तो कहीं भी कुछ एक परसेंट भी गलती नहीं कर रहे हैं, हमारे हिसाब से कहीं भी गलती नहीं कर रहे हैं, ठीक है, अगर आप बीटीसी की तरफ जा रहे हैं। और अगर आपका उद्देश्य कुछ अलग है, जैसे आपको लगता है हम टीजीटी कर लेंगे, हम पीजीटी कर लेंगे, हम एलटी ग्रेड में चले जाएंगे, हम अन्य जगह भी जा सकते हैं, तो आप बीएड की तरफ कूच करिएगा, ठीक है। अगर कोई आपको कहता है कि आप बीटीसी करने के बाद आगे आपकी वैल्यू खत्म हो जाएगी, तो ये सभी चीज़ें बकवास हैं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होगा।
हमेशा आप मान्य हैं, मान्य थे और मान्य रहेंगे। ध्यान से सुनिएगा, अगर सरकार, कुछ लोगों ने कहा कि अगर बीटीसी को बाहर ही निकालना था तो बीटीसी कोर्स बंद कर दिया गया होता, हम आसानी से बीएड कर लिए होते। लेकिन सरकार का पहला काम क्या होता है? सरकार का पहला काम होता है रेवेन्यू। क्या होता है? रेवेन्यू। सरकार जो है रेवेन्यू जनरेट करना चाहती है, वो बीएड भी करवाएगी और डीएलएड भी करवाएगी, रेवेन्यू जनरेट होगा। तो जब रेवेन्यू जनरेट करवाना सरकार का कर्तव्य है तो कहीं ना कहीं बीएड और बीटीसी दोनों कोर्सेज चलेंगे। लेकिन आने वाले समय में नई शिक्षा नीति, मैं आपको बता दूं, अगर आपको शायद ना पता हो, जो जो लोग कहते हैं कि नई शिक्षा नीति अभी लागू नहीं हुई है, वो भ्रम में है। भैया उनतीस जुलाई, उनतीस जुलाई 2020 से ही, उनतीस जुलाई 2020 से ही आपकी नई शिक्षा नीति लागू कर दी गई है, ठीक है। 29 जुलाई 2020 से ही आपकी नई शिक्षा नीति लागू कर दी गई है और नई शिक्षा नीति लागू करने के बाद पहली वैकेंसी आने वाली है इक्यावन हज़ार। ध्यान से सुनिएगा, नई शिक्षा नीति लागू करने के बाद इक्यावन हज़ार के रूप में प्राथमिक शिक्षा में पहली भर्ती आने वाली है। अड़सठ हज़ार उनहत्तर हज़ार जो वैकेंसी भरी गई है वो पुरानी नीतियों पर भरी गई है, लेकिन नई शिक्षा नीति के बाद पहली वैकेंसी इक्यावन हज़ार आने वाली है। इसमें आपको पता चल जाएगा कि क्या बीटीसी को बाहर निकाला जा सकता है। ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि बीटीसी को बाहर निकाला जाए। ध्यान से सुनिएगा, अगर सरकार, अगर सरकार दोनों कोर्सेज चला रही है, डीएलएड भी चला रही है, साथ में बीएड भी चला रही है, बीएड को हर जगह मौका दिया जा रहा है, डीएलएड के मौके को कम किया जा रहा है, तो इसका आगे क्या रिस्पांस बन सकता, आगे यही हो सकता है। देखिएगा, हम आपको जो है आपको हतोत्साहित नहीं कर रहे हैं कि आप बीएड ना करिए। मैं आपको कहता हूं कि आप अपने विवेक से निर्णय लीजिएगा, अपने परिवार की सुनिएगा, अपने दिल की सुनिएगा। आप कुछ अलग करना चाहते हैं तो बीएड बेस्ट है, बीएड में कोई समस्या नहीं है। लेकिन जो बच्चे बीटीसी का फॉर्म डाल दिए हैं, अभी काउंसलिंग डेट आ गई है बीएड की, उसमें लेकर के अड़चन में पड़े हुए हम उनको बताना चाहते हैं बीटीसी खराब नहीं है, मैं ये सिद्ध करना चाहता हूं। देखिएगा, जैसे आपने बीएड कर लिया, बीएड, बीएड भी चल रहा है वर्तमान के समय में और डीएलएड भी चल रहा है साथ में। आने वाले समय में, आने वाले समय में बीएड को इतने जल्दी प्राथमिक से बाहर नहीं किया जाएगा, ये चीज़ें मैं कह सकता हूं, क्योंकि बीएड वालों से मेरी कोई दुश्मनी नहीं है। मैं कह दूं मेरे कहने से बीएड बाहर हो जाएगा, लेकिन हाँ, हर जगह डीएलएड प्रशिक्षुओं की संख्या जिस भी प्रदेश में ज़्यादा होगी, डीएलएड प्रशिक्षुओं की संख्या अगर प्रदेश में ज़्यादा होगी तो बीएड को डीएलएड को प्रथम वरीयता दिया जा सकता है। अब प्रथम वरीयता क्या होता है, अब हम आपको बता दें, डीएलएड की जो प्रथम वरीयता होता है इसका मतलब ये होता है कि कि जो प्राथमिक में सीटें आएंगी, जो प्राथमिक में सीटें आएंगी वो सबसे पहले डीएलएड को मौका दिया जाएगा। अगर डीएलएड के प्रशिक्षुओं के बाद बीएड, मतलब कि डीएलएड प्रशिक्षुओं के बाद संख्या रिक्त रह जाती है, तब बीएड को मौका दिया जाएगा। अभी फिलहाल बीएड के लोग जो है प्राथमिक के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है, उन्हें नौकरी पाने के बाद दो साल के अंदर ब्रिज कोर्स करके प्राइमरी का शिक्षक बना दिया जाता है, ठीक है ना।
तो प्रथम वरीयता वाला जो मैटर है, हर जगह कोर्ट केस फंसा हुआ है। आगे की क्या स्थिति होगी, कैसी होगी, हम इसके बारे में कोई निर्णय नहीं ले सकते हैं। ये जो भी होगा वो सरकार निर्णय लेगी, सुप्रीम कोर्ट निर्णय लेगी, हाई कोर्ट निर्णय लेगा। लेकिन फिलहाल के लिए एनसीटीई का हवाला देकर के बीएड को हर जगह मान्य किया जा रहा है। इस बात को ध्यान रखिएगा। सरकार भले ही डीएलएड के पक्ष में जाती दिखाई देती है, राजस्थान का यही हाल हुआ, यही हाल दिल्ली का हुआ और यही हाल हर जगह होगा। लेकिन अगर राज्य सरकार अपने अड़े मतलब कि क्लियर कट पे आ जाती है तो कहीं ना कहीं समस्या होगी। तो मैं आपको बता दूं, अभी फिलहाल के लिए आपको कोई समस्या नहीं है, आगे भी समस्या होनी कम है बीएड के कैंडिडेट को। तो इस विषय को ध्यान रखिएगा, कंफ्यूजन की स्थिति में मत रहिएगा। अगर आपका शिक्षक बनना उद्देश्य है और आप डीएलएड करना चाहते हैं तो गलती आप बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, आप सही सही जगह पे हैं और सही टाइम पे हैं, कोई समस्या नहीं है। मैं आपको बता दूं, आपको बताना चाहूँगा कि साढ़े मौके पर साढ़े चार लाख से ज़्यादा, साढ़े चार लाख से ज़्यादा पद जो है उत्तर प्रदेश में शिक्षकों के रिक्त हैं और इसमें जो सबसे ज़्यादा पद है वो प्राथमिक शिक्षक के हैं, प्राथमिक शिक्षक के सबसे ज़्यादा है। तो बीएड के लोग अगर, अगर जैसे आप बीएड करना जा रहे हैं, बीएड करने जा रहे हैं और आपको लगता है कि हम बीएड करके, हम बीएड करके प्राथमिक में शिक्षक बनेंगे, तो अगर आपका उद्देश्य बीएड करके प्राइमरी में शिक्षक बनना है तो फिर आप बीएड क्यों करेंगे, ठीक है ना। अगर आपका उद्देश्य है कि प्राइमरी वाली वैकेंसी आ रही है, बीएड करेंगे, दो साल बाद नौकरी पा जाएंगे, तो फिर आप बीएड क्यों करेंगे, ठीक है ना। अगर आपका उद्देश्य प्राइमरी शिक्षक बनना है, जूनियर शिक्षक बनना है, तो बीटीसी बेस्ट है हमारे हिसाब से। वर्तमान में बीटीसी कोर्स चल रहा है, आप लोग अगर आपका रिजल्ट पहले आ जाता है तो आवेदन करिएगा। कोई भी मतलब कुछ लोग कहते हैं कि मान्यता खत्म हो जाएगी, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है ना। नई शिक्षा नीति अभी 29 जुलाई 2020 को लागू हुआ है, इसके बाद इक्यावन हज़ार वैकेंसी आएगी। जो नई शिक्षा नीति में फलाना इंटरव्यू होगा, डेमो होगा, ये होगा होगा, समझ में आ जाएगा क्या होगा, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। 17 सितंबर से बीएड की काउंसलिंग है, जो लोग बीएड करना चाहते हैं वो लोग 17 सितंबर से अपनी काउंसलिंग करवाइएगा। हम उसके बारे में वीडियो नहीं बनाएंगे कि काउंसलिंग में आपको क्या-क्या ले जाना है, इसके लिए ढेर सारे यूट्यूब चैनल पड़े हुए हैं, उन पर आप देख लीजिए। उनका एक ही धर्म होता है कि दिन भर में आठ वीडियो देते हैं, दिन भर में आठ वीडियो देते हैं। अब कुछ लोग कहेंगे कि आपका इधर में ऐसे ही दिखाई दे रहा है, मैं दिन भर में मात्र केवल शाम को नौ बजे तक एक वीडियो हमारा जाता है, उसके बाद कोई वीडियो हमारा नहीं जाता है, ठीक है ना। पूरा दिन वीडियो नहीं जाता, वही वीडियो जाता है। मेरा उद्देश्य कुछ अलग करना है। मैं यहाँ पर जिस क्षेत्र में आया हूँ इस क्षेत्र में टिका रहना चाहता हूँ। ऐसा नहीं है कि एक दिन में पचास हज़ार सब्सक्राइबर बूम कर गए, उसके बाद किसी वीडियो पे तीन वीप्स, पाँच वीप्स, आठ वीप्स, हम ये नहीं करना है। हमें आपको पढ़ाना है, आपको बढ़ाना है, आपके आपको मंजिल तक पहुँचाना है, ये मेरा उद्देश्य है, ठीक है ना। तो आप करिएगा कुछ जो भी आपके समझ में आए, निर्णय अपने विवेक से लीजिएगा। लेकिन बीटीसी खराब नहीं है, मैं ये बात मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूँ। बीटीसी बिल्कुल भी खराब नहीं है, ये सही है। कुछ लोग जो जैसे जैसे कोई बीटीसी किया हुआ छात्र है, बीटीसी कर रहा है, उससे आप पूछेंगे तो बिल्कुल कहेगा आप मत करिए यार, बीएड सबसे बेस्ट है, क्योंकि उसके दिमाग में लालच चल रहा है कि भाई बीटीसी मैंने किया, प्राइमरी जूनियर में केवल मौका है, बीएड वालों को हर जगह मौका है, यही चीज़ है। लेकिन आप बताइए टीजीटी की भर्ती साल में कितनी बार आती है? सात साल में एक बार टीजीटी की वैकेंसी आती है, ठीक है ना।
आठ साल में एक बार टीजीटी की वैकेंसी आती। आप 2023 में जो है बीएड करके निकलेंगे, अगर प्राथमिक से बाहर कर दिए जाए तो 2026, 2027, 28, 2029, 30 तक कहीं वैकेंसी आएगी। 2011 से लेकर के आज तक लोग बेरोजगार थे, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छी लगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब के माध्यम से हमारा हौसला बढ़ाइएगा। और कल जो वीडियो जाएगा वो यूपीटीईटी पर कुछ वीडियो जाएगा जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और आपके सपनों को तक पहुंचाने के लिए इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि ये ये सारी चीज़ें तो आपको पता हो, होती रहेंगी, बीच बीच में मैं देता रहूँगा, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा आपको पहले पहले तो मैं मेंटली प्रिपेयर कर रहा हूँ कि आपको शिक्षक बनना है और शिक्षक के बारे में पूरी जानकारी आपको चाहिए। उसके बाद कहीं कोर्सेज स्टार्ट में करूंगा, मतलब कि कोर्सेज का मतलब यह है धीरे धीरे आपको एक एक पॉइंट देता रहूंगा कि यहाँ से ये पढ़िए, यहाँ से ये पढ़िए। कल थोड़ा सा वीडियो आपको एक कट जाएगा किस तरीके से क्या होता है यूपीटीईटी में, ठीक है ना। पढ़ाई का कंटेंट रहेगा और उसे देखिएगा कितना आसान होता है। जो लोग कहते हैं पहाड़ है, उन्हें मैं दिखाऊंगा कि पहाड़ नहीं, मात्र बर्फ का ढेला है, आप इसे हाथ से मारेंगे फूट जाएगा, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई है। लाइक शेयर सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत करिएगा, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा मित्र जब तक नहीं जुड़ेंगे तब तक हमारा हौसला नहीं बढ़ेगा, कुछ अलग करने की साहस हमारे अंदर नहीं होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।